हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA history MHI- 06 का फोर्थ यूनिट पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम जानेंगे कि इस यूनिट के अंदर में टोटल कितने चैप्टर्स हैं और इन चैप्टर के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बनेंगे, किस तरह के टॉपिक्स हम कवर कर सकते हैं और Exam में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसके पैटर्न क्या होगा, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और इससे पहले की जो यूनिट्स हैं वो मैं करवा चुका हूँ, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, जिससे आपको समझ में आए और आपके जैसा भी रिस्पॉन्स होगा इस वीडियो के ऊपर में, उसके बाद ही मैं आगे की वीडियो लेकर आऊँगा। दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको एक सजेशन भी देना चाहूँगा। अगर आप MA history MHI- 06 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, तो The e nub के ऊपर में एक वीडियो डली हुई है लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का, ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट का डल चुका है। तो आप अगर उसे देखते हो तो आपके लिए बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि एक बार में आप उससे ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट अपना syllabus कवर कर पाओगे। इस वीडियो की मदद से सिर्फ आपको एक आइडिया मिलेगा, कॉन्सेप्ट मिलेगा, रफली एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये चीज़ें इसके अंदर में पढ़नी है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हमारा फोर्थ यूनिट है, उसका नाम है प्रारंभिक मध्यकालीन समाज। ठीक है, स्टार्टिंग का जो मध्यकालीन समाज था वो किस प्रकार का था, इसके बारे में इस यूनिट के अंदर में हम बात करेंगे। चार चैप्टर आते हैं टोटल। चैप्टर नंबर जो ट्वेल्व है, जो हमारा पहला इस यूनिट का रहने वाला चैप्टर, उसके अंदर में बात करते हैं प्रारंभिक मध्यकालीन समाज का। ठीक है, कि स्टार्टिंग का मध्यकालीन समाज में परिवर्तन किस प्रकार से हुए, ठीक है, परिवर्तन किस प्रकार से हुआ, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या-क्या परिवर्तन हुआ। तो ऐसे तो इसके अंदर में खास टॉपिक्स नहीं बनते हैं, क्योंकि उतने ज़्यादा खास नहीं कि जो Exam में पूछे जाएं, बट फिर भी हम अगर हम बात करें तो यहाँ पे आता है कि इतिहास लेखन का कालाविधिकरण, मतलब किस तरह से डिवाइड किया गया टाइम पीरियड में, अलग-अलग टाइम पीरियड को कैसे बांटा गया इतिहास का, उसके बारे में बात करता है। अब देखो, जब हम मध्यकालीन टाइम पीरियड की बात करते हैं तो पूरे मध्यकालीन टाइम पीरियड में अलग-अलग राजा हुए, अलग-अलग ग्रुप हुआ, अलग-अलग समुदाय हुआ, तो उसके हिसाब से यहाँ पे टाइम पीरियड बांट दिया गया। जैसे पूरा अगर हिंदुओं का जो राजा रहा तो उसको हिंदू युग के तौर पे दिखाया गया कि ये हिंदू युग हो गया। ठीक है, वहीं पर जैसे मुस्लिम के इन्विजन हुआ तो उसके बाद दिखाया गया कि ये मुस्लिम युग हो गया। उसके बाद का जो अंतिम युग के तौर पर दिखाया जाता है कि वो ब्रिटेन वाले, जो अंग्रेजी युग रहा, आधुनिक युग रहा, जहाँ पे ब्रिटिश आए, ठीक है, तो वो उसके बाद वहाँ पे इस तरह से युगों में बांटा गया। तो एक क्वेश्चन ये बन जाता है यहाँ पर कि इतिहास लेखन में कालाविधिकरण मतलब किस तरीके से युगों को बांटा गया, टाइम पीरियड को डिवाइड किया गया, ठीक है, उसकी अवधारणा को समझाना है। तो ये एक क्वेश्चन रहता है, उसकी समस्या क्या रही बांटने में, किस तरह से बटा, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, इसका एक बार टिप्पणी लिखने के लिए भी आ जाता है इस चैप्टर में से कि कालाविधिकरण के ऊपर में टिप्पणी लिखिए, किस तरह से युगों के अंदर में, समाज के अंदर में कैसे परिवर्तन हुआ, उसको किस हिसाब से बांटा गया। अब देखो, पहले हिंदू राजा राज कर रहा था, उसके बाद आए मुस्लिम, ठीक है, तो मुस्लिम राज करने लगे, तो ये क्या है, परिवर्तन हुआ ना समाज में। मुस्लिम के बाद फिर आ गए अंग्रेज जिन्होंने हमें गुलाम बनाया, तो ये क्या परिवर्तन हुआ, तो किस तरह से परिवर्तन हुआ, परिवर्तन को यहाँ पे पूछा जा रहा है। ठीक है, समझ में आता है। अगला जो चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन, थर्टीन चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें जो सबसे पहला टॉपिक आता है, ठीक है, अगर थर्टीन चैप्टर का सबसे पहले नाम समझते हैं, शहरों के पतन की समस्या, शहर पतन कैसे हो रहे थे, क्यों पतन हुए शहर, ठीक है, पहले तो ग्राम से शहर बने, फिर अब पतन क्यों हुए, ठीक है, तो शहरों का पतन, कृषि का विस्तार, भूमि अनुदान और मध्यस्थों की विकास। अब देखो इसके बारे में हम बात करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक यही बनता है, शहरों की पतन की समस्या किस प्रकार का है। अगर आपको इसको समझना है तो यहाँ पे एक और टॉपिक है उसको भी समझना पड़ेगा, जो most important topic of the video कह सकते हो आप, ये आ जाता है सामंतवाद। ठीक है, सामंतवाद अगर आप पढ़ते हो तो ये सबसे मस्त टॉपिक है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्यूडलिज्म। ठीक है, अब देखो राजाओं ने क्या किया, भूमि अनुदान जैसी व्यवस्था भारत के अंदर में लागू करी। किसी से इंप्रेस हुए तो भूमि दे दिए, कोई पंडित जी थे उन्होंने कुछ यज्ञ करवा दिया तो भूमि दे दिए। तो इस तरह से जमीन अनुदान की जो व्यवस्था थी, ठीक है, भूमि अनुदान की व्यवस्था, उसने क्या किया, सामंतवाद को जन्म दे दिया। ठीक है, सामंतवाद के जन्म से क्या हुआ कि वो जो भूमि पे अधिपत होता था उसके ऊपर अधिकार मिल गए और धीरे धीरे करते करते इसके कारण से शहरों का पतन होने लगा। तो क्वेश्चन ये आ जाएगा, शहरों का पतन क्यों हुआ? ठीक है, मध्यकाल के अंदर में, प्रारंभिक मध्यकालीन समाज में शहरों का पतन किस प्रकार से हुआ, क्यों हुआ, पतन की समस्या क्या थी, उसके बारे में आपको बताना होगा। ठीक है, पतन की समस्या यहाँ पे खुद ही बता रखा है, कृषि का विस्तार होना, ज्यादातर विस्तार होना रुक गया भाई, बढ़ ही नहीं रहा, खेती बाड़ी हो ही नहीं रही थी उस तरह से, भूमि अनुदान जैसी व्यवस्था थी, मध्यस्थों का विकास, जो मिडल मिडल मैन होते थे ना, बिचौलिए, उनका बहुत ज़्यादा विकसित हो गए थे, बहुत ज़्यादा विकास हो गया था, उसके कारण से ये हुआ। ठीक है, सामंतवाद आप मैंने बहुत अच्छे से कवर करवा रखा है, MHI- 06 के पर्टिकुलर टॉपिक्स भी डलवा रखे हैं, प्लेलिस्ट जो है MHI- 06 का, उसके अंदर में जाओगे बहुत सारी वीडियो मिलेंगी, आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है और अच्छे नंबर उससे गेन कर सकते हो आप इजिली। तो सामंतवाद के अंदर में देखा जाता है कि एक तो ऊपर से सामंतवाद होता है और एक नीचे से सामंतवाद। ऊपर से सामंतवाद मतलब राजा के थ्रू जो अनुदान दिया गया ऊपर से सामंतवाद, नीचे से सामंतवाद मतलब किसी व्यक्ति के द्वारा जो अनुदान दिया गया वो नीचे से सामंतवाद। इसके कारण से क्या हुआ, एक मिडल मैन, बिचौलिया, ठीक है, मध्यस्थ का विकास होने लगा, ठीक है, मिडल मैन का विकास होने लगा, इसके कारण से यहाँ पे ये सारी प्रॉब्लम आती है। ठीक है, समझ में आता है। अगला जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 14, ठीक है, यहाँ पे आता है वर्ण और जातियों का प्रसार और सुदृढ़ीकरण। ठीक है, यहाँ पे सुदृढ़ीकरण मतलब सिंपल से यहाँ पे बात, यहाँ पे क्वेश्चन जो बनता है, एक क्वेश्चन कि वर्ण और जातियों का उदय किस प्रकार से हुआ। तो चार तरह के वर्ण थे, कौन कौन से, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इस तरह से चार वर्ण थे। और भी वर्ण थे पर उनको उनमें शामिल नहीं किया गया। ठीक है, जैसे चांडाल वंडाल होते थे उनको बाहर रखा गया, समाज से बाहर उनको जगह दी गई। ठीक है, चार वर्ण थे, उसके बाद जातियां बनने लगी। जातियां, एक एक जातियों के अंदर में बारह बारह जातियां होती थी, अलग अलग तरीके से उसका विकास होता चला गया, प्रचार प्रसार हुआ। तो किस तरह से बना, तो क्या ऐसे थोड़ी ना था कि रात में उठे और अपने आप को घोषित कर दिया मैं राजपूत, ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग में जो वर्ण बना आपकी काबिलियत के हिसाब से बना, जो जातियां बनी या फिर जो भी नए नए वंशों का उदय हुआ वो कैसे हुआ, तो जैसे मान लो कोई व्यक्ति है, एक 20 लोगों का ग्रुप है, उसके अंदर में कोई व्यक्ति है जो बहुत अच्छी लीडर क्वालिटी है, उसके अंदर में लीडर क्वालिटी है, तो उसने लीड करने लगा, ठीक है, अपने आप को पूरे उसके हिसाब से लीड करने लगा, लीड करने लगा तो वो अपने आप ही बन गया क्षत्रिय कि वो लीड कर रहा है। कोई व्यक्ति बहुत तेज था, बहुत एकदम माइंड साफ माइंडेड था, योजना बहुत ईजिली बना सकता था और चाणक्य जैसे उसका दिमाग था, तो अपने आप को उसने कर दिया ब्राह्मण, ठीक है। तो इस तरीके से वो नए नए जातियों का उदय हुआ, उसका प्रसार हुआ, सुदृढ़ीकरण यहाँ पे कहते हैं, एक्सपेंशन जो हुआ इस तरीके से एक्सपेंशन हुआ यहाँ पे, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। समझ में आता है वाला चैप्टर भी। अगला चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर 15, ठीक है, समाज में धर्म। समाज में धर्म की विशेषता यहाँ पे आ जाता है। तो धर्म है क्या, तो मध्यकाल में धर्म की मुख्य विशेषता किस प्रकार से रही, धर्म होता क्या है, धर्म की विशेषता क्या था। देखो रिलीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रिलीजन के ऊपर में कई सारे क्वेश्चंस इस पूरे बुक के अंदर में बने हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे धर्म की विशेषता, एक क्वेश्चन बनेगा धर्म की विशेषता क्या है। तो धर्म ने क्या किया, लोगों को शिक्षित किया, लोगों को जागरूक किया अलग अलग तरीके से। कई जगह पे देखा जाता है धर्म हावी होते हुए दिखता है, तो कई जगह पे धर्म यूजफुल भी था, तो वहां पे उसको आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, आपको अच्छे से डिफाइन करना पड़ेगा, नंबर अच्छे मिल जाते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे और टॉपिक आता है राज्य व्यवस्था पर धर्म का प्रभाव, ठीक है। अब देखो, एक तो हुआ धर्म की विशेषता क्या थी, पहला टॉपिक। दूसरा टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में कि राज्य व्यवस्था, अगर कोई व्यवस्था चल रही है, जो मैंने बताया था ना अभी पीछे कि धर्म हावी भी हुआ, तो हावी होना यहाँ पर मतलब राज्य व्यवस्था पे किस प्रकार से धर्म का प्रभाव रहा वो बताओगे, ठीक है। अब राजा, मान लो ये पूरा भारत, अभी कुछ दिन पहले ब्रिटेन का चुनाव हुआ, ब्रिटेन के चुनाव में इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, ठीक है, ऋषि सुनक। उसके बाद क्या हुआ, कई जगह पे ट्रोल होने लगा कि वो इंडिया से इंडिया से है, क्या इंडिया के अंदर में भी ऐसा हो सकता है। और एक मतलब जिस देश ने जिस देश को गुलाम बनाया, मतलब ब्रिटेन ने भारत को गुलाम बनाया, आज भारत का ही बंदा वहां पे प्रधानमंत्री है, ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है। तो सारी चीजें ये कॉन्सेप्ट थी, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो धर्म अपने नज़रिए से देखता है, तो वहाँ पे जो लोग हैं, लोकल लोग हैं, वो देखते हैं कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो रहा है, ठीक है। सिंपल सी बात चीज़ रहती है। तो वहाँ पे धर्म किस प्रकार से हावी हुआ राज्य व्यवस्था के ऊपर में, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। ये एग्जाम्पल था, ठीक है। नहीं समझ में आया तो फॉरगेट, कोई दिक्कत नहीं है। यूनिट चार के अंदर में इतना ही पढ़ना था आपको, ज़्यादा कुछ था नहीं इसके अंदर पढ़ने के लिए। दो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैं बता चुका हूँ, आप एक बार पढ़ोगे सही से ईजिली कवर हो जाएगा। और भी वीडियो के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहे, ठीक है। और आपका जैसा भी रिस्पॉन्स रहेगा उसके बाद ही मैं आगे की वीडियो डालूंगा। तो bye bye, take care, all the best friends.